गड़वा जिले को अपराद मुक्त बनाने के दिशा में पर्यासरत गड़वा पुलिस द्वरा लगातार सफलता अर्जित की जा रही है जहां एक तरफ कल पुलिस द्वरा दो मिनिगन फेक्टरी का उत्वेदन किया गया और तेश हथियार बरामदगी के साथ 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 आरोपी को गिरफतार किया गया वहीं आज हम आज की सफलता की बात करें तो कुछ दिनों पहले जिले की घटना का भी पुलिस ने उत्वेदन कर दिया इस मामले में भी पुल साथ आरोपियों को गिरफतार किया गया क्या है पुरी घटना देखिया हमारी आप इस रिपोर्ट में पुलिस अधिकारियों के पीछे चेहरा डखे और हतकड़ी पहने यह वही साथ को कर्मी है यह दौरा गढ़वा जिले के बंसी धर अनुमंडल इलाके में दरेंदगी की घटना को अंजाम दिया गया था अभी कुछ दिन पहले ही यूपी के सुनभदर जिले की दो लड़किया आधार काड बनवाने के ख्याल से बंसी धर नगर मुख्याले पहुची थी जहां पर अपने साथी के साथ तो उनका पीछा करते हुए इस सभी आरोपी वहां पहुचते हैं और दुनों लड़कियों को और उनके जो साथ में दो लड़के थे यानि उन चारों को पकड़ करके जंगन मिले जाते हैं जहां पर उनके दौरा पहले उनके दो लड़कों जो साथी उनके साथ मार्पीट की जाती है उसके बाद दुन लड़कियों के साथ बारी बारी से गैंग रेप की घटना को अंजाम दिया जाता है इस घटना के बाद पुलिस ने इस घटना को पुरी तरह से चुनोती पुन लिया और एस पी ने इसे गंभीरता से लेते हुए तदकाल DSP अजीत कुमार के नित्रितों में एक टीम का गठन किया और त्वरित चापे मारी शुरू की गई लेकिन इस सातिर दिमाग वाले सारे आरोपी अपने साथ मोबाइल फोन बिना रखे हुए फरार हो गए अब ऐसे में पुलिस को उनका लोकेशन पता लगाने में परसानी ह लिया था सो लगातार चापे मारी करती रही नतीजा हुआ कि सभी आरोपी कुछ गढ़वा जिले के बिभीन अस्थानों से तो कुछ पड़ोसी राज यूपी से गिरफतार कर लिए गए गये एक अनपॉचुनेट इंसिडेंट गढ़वा जिले में नगरुटारी थाना श अभ्यूप थे उनको विक्टिम नहीं पहिचानती थी यानि कि वो अग्याद थे इसलिए काइंड ऑफ ब्लाइंड केस था इस समन में जब इमामला सामने आया तो तकाल प्राथमी की दर्ज कर अनुसंधान प्रारम कर दिया गया था इस केस में मेरे द्वारा जो है एस्ड की पैचान करने में थोडा समय लगा अभ्यूक्ती की पैचान हो गयी उसके बात जो है लगाता चापे मारी कर सभी अभ्यूक्तों को अलग अलग जगा से यहां पे गरभतार कर लिया गया और इस घटना का उद्विधन हो गया पुजिस ने क्या पाया सर वास्तव में घटना हो चाहती वास्तव में ये एक जो घटना थी इसका फैक्स ये था कि दो लड़के और दो लड़किया बाइक पर अपना घर तरफ उत्तर तुजश में जा रही थी तो इनका पीछा कर जंगल में जो है इनको पहले तो तीन लोगों ने इनको रोका उसके बाद पीछे से कुछ लोग आए और उन लोगों ने इनको अलग-अलग कर दो लड़कियों के साथ दुश्क्रम किया और दो लड़कों के साथ मार्पिट किया